नुमर 7, log 1 into 2 into 3 is equal to log 1 into log 2 into log 3 हम एक प्राफिटी बाट चोके हैं, log A into B is equal to log A plus B log A plus log B is equal to log A into B के हम plus में से multiply single log के साथ लिख सकते हैं यह उसका practical proof है इसका हम किस सारा करेंगे, right hand side ले देंगे क्योंकि यहां इस सारा इजी है, right hand side से तो right hand side right hand side क्या है हमारे पास, log 1 plus log 2 plus log 3 log 1 plus log 2 plus log 3 अब इसके बाद next step में के करूँगा, मैं let कर रहूँगा let x is equal to log 1 log 1 किसके बराबर है? x के ant y is equal to log 2 log 2 किसके बराबर है? y के ant z is equal to log log 3 किसके बराबर आ गया? z के अगर मैं इसे equation 1 कह दूँ तो जो let किया है इसमें अगर मैं put कर दूँ तो यह क्या बन जाएगा? यह equation क्या बन जाएगी? x log 1 की जगह पर x लिख दूँ log 2 की जगह पर y लिख दूँ log 3 की जगह पर z लिख दूँ तो यह बन जाएगी x plus y plus z यह equation बन जाएगी इसे मैं equation a का नाम दे देता हूँ ant पर हम equation की जगह पर equation put करेंगे तो हमारा जवाब आ जाएगा यह आप remember कर ले a log 2 put करेंगे यह फिर mix up हो देगा x is equal to log 1 अब मैं लेता हूँ take taking taking क्या लिया मैं ने x is equal to log 1 log 1 ले लिया आपसे divide कर दे let's suppose अगर किसी को term को 1 से divide करें वो as it is रहती है 2 over 1 क्या होगा 2 3 over 1 क्या होगा 3 इसी तरह x over 1 क्या होगा x और log 1 को अगर 1 से divide कर दिया जाए तो कोई इसकी properties में change नहीं आएगा equality as it is रहेगी इससे क्या कर दिया log 1 over 1 1 से divide कर दिया तो अब next step में क्या लिख दूंगा में log 1 over log 10 लिख सकता हूँ 1 किसके बरापर होता है 1 is equal to log 10 log 10 किसके बरापर होता है 1 के हम पढ़ चुके है 1 is equal to log 10 log 10 is equal to log 10 log 10 is equal to 1 इस तरह निशने का फाइदा क्या होगा कि इस तरह इस फॉर्म में चलेगी यहां इस आज इडिस यहां से हम यह भी लिख सकते हैं लॉग लॉग इसको इस तरह भी लिखा जा सकता है लॉग जिसको इनको लॉग 10 and 1 ठीक कि 10 में चोड़ा था इधर 1 लेकि इधर लिखने का सुरूरत नहीं है क्योंकि हम ड्रेक्ट में आज सकते हैं इसको किसके ब्रावर आगया X X is equal to log 1 over log 10 अब log 10 को इगर X से multiply कर दिया जाए इस तरह ले जाए, cross multiply करके X into log 10 is equal to log of 1 अब log की प्रावर टी है X के आज जाए बार 2 होता था इस 10 के उपर लिखेते हैं इस तरह X यहाँ से प्रावर टी के तहर 10 के exponent में चला जाएगा तो क्या बाज जाएगा ऐसा result हमारे पास क्या आजाएगा यह वियंक यहाँ की ऐसा result क्या जाएगा 10 log 10 exponent में क्या X is equal to log log 1 आप फिदर log 1 लेना नहीं कि log 1 सी यहाँ तक आगया आप के कर देंगे taking anti-log taking anti-log anti-log लेने लेंगे log-log cancel हो जाएगे anti-log into log तो क्या बाज जाएगा यह यहाँ फिर reminder आजेगा anti-log anti-log लेने से क्या आजेगा log inverse into log 10 के exponent में X is equal to log inverse into log and 1 तो यह log कपस में cancel हो जाएगा anti-log से तो क्या आजेगा 10 के exponent में X is equal to 1 10 के exponent में X is equal to 1 similarly अगर हम Y ले ले X की जगा पर क्या यूज करें Y taking Y तो Y क्यास लॉग 2 के बरापर था और Z क्यास लॉग 3 के तो यहाँ पर क्या आजेगा 2 and यहाँ पर भी 2 यहाँ पर 2 तो यहाँ पर 2 आजेगा यहाँ पर 2 फिर यहाँ पर 2 तो क्या आजेगा इसके X के लिए पर Y आजेगा X को replace कर देंगे Y से और 1 को replace कर देंगे 2 से तो यह इदर क्या देगा 10 के exponent में Y is equal to 2 and इसी तरह 10 के exponent में Z is equal to 3 आजेगा इसको मैं अगर similarly यहाँ तक करके स्वाल replace अगर आप करना चाहे स्वाल की लेंट इंक्रीज करना चाहे यहाँ एक X आप लिए इस तरह 10 के X में is equal to 1 और साथ लिख देंगे similarly similarly as जिसना हमने पीछे कि याँ सी दराख का मत similarly 10 के एक्सपोनें Y is equal to 2 and 10 के एक्सपोनें Z is equal to 3 अब आगे इसना मजीद सावल करने के लिए राव निनको कुछ नों को नाम दे देगे 2 3 and 4 इन तिनों को हम जब एड करेंगे एडिंग 1 2 and sorry 2, 3 and 4 एडिंग 2, 3 and 4 तिनों को जब एड करेंगे 10 के एक्सपोनें X plus 10 के एक्सपोनें Y plus 10 के एक्सपोनें Z is equal to 1 plus 2 2 plus 3 1 plus 2 plus 3 अब अगर बेसी सेम हो तो हम एक्सपोनेंट्स को या पावर्स को एड का सकते हैं तो इस एक्सपोनेंट्स एड हो जाएंगे और बेसी सेम है 10, 10, 10 तो क्या बादेंगे 10 एक्सपोनेंट्स के एक्सपोनेंट्स को जाएगा ये सारी X plus Y plus Z पावर्स में हैं सारी टर्म की तरह log से पहले आ जाएगी, base में, x plus y plus z into log 10 is equal to log 1 plus 2 plus 3, log 10 क्या हो जाएगा, इसलिए log 10 की जगा पर हमने log 10 लिखा था, इसलिए log 10 की value क्या होती है, 1, तो यह क्या हो जाएगा, 1, तो यहां पर गार जाएगा, x plus y plus z is equal to log, 1 plus 2 plus 3, x plus y plus z, तो यह तो equation a थी, x plus y plus z तो equation a थी, तो क्या दिखनेंगे, put in equation a, put in equation a, equation a पर जाएगा, x plus y plus z, किसके बराबर आजएगा, log, 1 plus 2 plus 3, और equation a थी, जो उसी right hand side थी, equation a, और equation a क्या थी हमारे पास विछले step में, उसी right hand side, एकुईन एक इस तरह थी के पहले हमने लिखा था लॉग एकुईन एस तरह थी के लॉग वन प्लस लॉग तू प्लस लॉग त्री किसके ब्रावर से लिखा सा मैं लॉग 1 को x के ब्रावर लॉग y तो इसको लिखा सा मैं एकुई प्लस y प्लस z के लॉग 1 क्या है x तो इसकी जगा वे अगर मैं ये पुट करता है जो हमने find किया है तो क्या आजाएगा log 1 is plus log 2 plus log 3 is equal to log 1 plus 2 plus 3 तो ये right hand side के बराबर पूंप हो चुकी है left hand side के तो ये ही मारा जवाब है हमने prove कर दिया है शो कर चुके हैं उने का show that तो हमने show कर दिया है कि right hand side left hand side के बराबर है